डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे चैनल Study Express में। आज का ये video कक्षा बारहवीं के बच्चों के लिए है, 12th standard Maharashtra Board Hindi Yuvakbharati, जिसमें आज हम कृति पत्रिका प्रारूप 2021 पर आधारित नमूना कृति पत्रिका देखेंगे। Sample question paper based on new paper pattern, जिससे आपका एक माइंडसेट हो जाएगा, आपको ये पता चलेगा कि किस तरीके के प्रश्न परीक्षा में आपके बोर्ड एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, किस तरीके के प्रश्न बोर्ड एग्ज़ाम में आने वाले हैं। इसका एक जो है नमूना है, ये एक सैंपल है। आज का ये जो विभाग है, विभाग तीन है, विशेष अध्ययन हेतु कनुप्रिया। विशेष अध्ययन के लिए जो हमारा पाठ है कनुप्रिया, इसमें चार विभाग हैं। एक तो सेतु, मैं, अमंगल छाया, एक प्रश्न और शब्द अर्थहीन। इन चार विभागों में से आपको कुल मिलाकर दस अंक के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। आपका जो विभाग कनुप्रिया है, इसमें टेन मार्क्स के क्वेश्चन आपको आने वाले हैं। फुल टेन मार्क्स आपको मिल सकते हैं अगर आपने कनुप्रिया की अच्छे से तैयारी कर ली है। ये एक ही पार्ट है जिसमें से आपको टेन मार्क्स आसानी से आप कवर कर सकते हैं। अगर आप इसकी तैयारी अच्छे से करेंगे, इसका अभ्यास अच्छे से करेंगे तो आपको टेन मार्क्स मिल, मिल सकते हैं। तो ये जो कनुप्रिया पाठ है चार विभागों में से, इस पर आपको जो कृतियाँ आएंगी और क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसके लिए आपको टोटल टेन मार्क्स है। और जो प्रश्न आने वाला है लघुत्तरीय प्रश्न, ये स्वाध्याय में से ही पूछा जाने वाला है। और अगर स्वाध्याय में से के बाहर स्वाध्याय के जो प्रश्न है उससे कुछ कुछ अलग प्रश्न पूछा जाएगा, तो एक प्रश्न तो आपको स्वाध्याय में से ही पूछा जाएगा, इसलिए आप इन प्रश्नों की तैयारी भी आसानी से करें और ज़रूर करें। प्रश्न की तैयारी अगर आपकी अच्छी होती है तो आपको फोर मार्क्स मिल सकते हैं। और अगर इन केस आएगा तो पाठ में से ही, लेकिन स्वाध्याय से कुछ हटकर अगर क्वेश्चन पूछते हैं तो एक क्वेश्चन तो आपको स्वाध्याय का मिलेगा ही। इसलिए दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों क्वेश्चनों को आप बहुत ही अच्छे से करें। तो आगे हम बढ़ते हैं, इसमें भी क्या पूछा जाने वाला है, निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए। आपको एक पद्यांश दिया जाएगा, तो पद्यांश कितनी लाइन का होगा, ये पद्यांश भी आपको, ये आधुनिक कविता है तो इसके लिए भी आपको बारह पंक्तियों का पद्यांश दिया जाएगा। उन बारह पंक्तियों का पद्यांश पर ही आपको जो है आकलन, शब्द संपदा और अभिव्यक्ति का क्वेश्चन होगा। अभिव्यक्ति का क्वेश्चन आपका जो पैसेज दिया गया है, परिच्छेद दिया गया है कि पद्यांश, जो ये पद्यांश दिया जाता है उस पर ही आपको जो है आकलन, शब्द संपदा और अभिव्यक्ति का क्वेश्चन उस पर ही आधारित होता है। अभिव्यक्ति का क्वेश्चन भी आपको उसी पर आधारित मिलेगा और अभिव्यक्ति के लिए आपको 40 से 50 शब्द लिखने हैं, यानी पाँच या छः लाइन के लिए आपको उत्तर अभिव्यक्ति के लिए लिखना होगा। तो चलिए बढ़ते हैं पद्यांश की तरफ। आज यह आम की डाल सदा सदा के लिए काट दी जाएगी, क्योंकि कृष्ण के सेनापतियों के वायुवेगगामी रथों की गगनचुंबी ध्वजाओं में यह नीचे डाल अटकती है। और यह पथ के किनारे खड़ा छायाधर पावन अशोक वृक्ष आज खंड खंड हो जाएगा तो क्या यदि ग्रामवासी सेनाओं के स्वागत में तोरण नहीं सजाते तो क्या सारा ग्राम नहीं उजाड़ दिया जाएगा? ये परिच्छेद दिया गया है और इस पर आधारित आपको आकलन, शब्द संपदा और अभिव्यक्ति का क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको पद्यांश बहुत ध्यान से पढ़ना है और उस पर आधारित ये आकलन कृति पूर्ण करनी है। तो आकलन कृति का पहला क्वेश्चन है, पद्यांश में वर्णित दो वृक्षों के नाम लिखने हैं। दो घटक दिए गए हैं, दो घटक के अगर आपका उत्तर सही होता है तो प्रत्येक घटक के लिए आधा आधा अंक मिल जाएगा। यहाँ पर आपको वन मार्क मिलता है। सेकंड है, ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिसके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। आपको प्रश्न तैयार किया करना है, आंसर आपको यहाँ पर दिया है अशोक, ग्राम। तो इस तरीके के प्रश्न तैयार करें जिनका उत्तर अशोक या ग्राम हो। अगर आपका प्रश्न सही होता है तो आधा आधा मार्क मिल जाएगा, यहाँ पर भी आपको एक मार्क मिल जाएगा। तो ये जो आकलन है इसके लिए आपको टू मार्क्स मिल जाते हैं। पद्यांश में वर्णित दो वृक्ष, दो वृक्ष कौन से आए हैं? आम और अशोक। और बच्चों मैं फिर से आपको बता दूं कि जिस तरीके की आकृति, जिस तरीके की आकृति बनाई गई है उसी तरीके के आकृति आप बनाकर उत्तर लिखेंगे। और स्केल, पेंसिल इसकी आवश्यकता नहीं है। आपके हाथ में जो भी पेन होता है आप उस पेन से इस तरीके की आकृति बना सकते हैं। आपको बहुत ही जल्दी से इस तरीके की आकृति अपने हाथ में जो पेन है उस तरीके से बनाकर उसी आकृति में आपको आंसर लिखना है। आकृति में ही आपको आंसर लिखना है और आकृति उसी तरीके की बनानी है जिस तरीके की आपको पेपर में दी गई है, बोर्ड में दी गई है, और इसमें आप आंसर लिखेंगे। तो आम और अशोक ये दो जो हैं वृक्ष पद्यांश में वर्णित हैं। और ये जो कृति है, कृति तीन है तो उत्तर पुस्तिका में आप केवल उत्तर लिखेंगे, क्वेश्चन की तरफ नहीं जाएंगे। आपको किस तरह से लिखना है, कृति तीन, अगर कृति तीन है, कृति विभाग तीन है तो यहाँ पर आएगा कृति तीन और अ। इस तरह से आप लिखकर आप अपना आंसर लिख सकते हैं, उत्तर लिख सकते हैं। वहाँ पर क्वेश्चन मेंशन करने की, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। कृति तीन अ लिखकर आप वन टू नंबर डालें, अ, अ का नंबर आपका ये वन हो गया। उस तरीके से आप आंसर शीट में आंसर लिखेंगे। अब हम बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या है, ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिसके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। अशोक, अशोक के लिए आप क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं कि कौन सा वृक्ष छायादार व पावन है। तो आपको पता है अशोक का वृक्ष जो होता है वो छाया भी देता है और उसे पावन माना जाता है। अब ग्राम के लिए भी आप क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं, क्या उजाड़ दिया जाएगा, तो ग्राम उदार उजाड़ दिए जाएंगे। अब हमारा जो है शब्द संपदा का क्वेश्चन आता है। शब्द संपदा में देखिए क्या दिया गया है। शब्द संपदा में दिया है निम्न शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए, जो कि पैसेज में शब्द आए हैं ध्वज, वृक्ष, पथ, ग्राम। इसके आपको समानार्थी शब्द लिखने हैं, ठीक है। जैसे ध्वज क्या क्या है, हम झंडा भी बोलते हैं, वृक्ष को पेड़ भी कहते हैं। इस तरीके से आपको इसका समानार्थी शब्द लिखना है। आगे हम बढ़ते हैं हमारी अभिव्यक्ति के क्वेश्चन की तरफ। अभिव्यक्ति का क्वेश्चन है। अभिव्यक्ति का क्वेश्चन जितना पूछा जाता है, जिस जो पूछा जाता है आपको वही लिखना होता है। इसके लिए आपको पाँच छः लाइनें लिखनी है, चालीस से पचास शब्द की आ, शब्दों की सीमा दी गई है, मर्यादित शब्द आपको लिखने हैं। तो क्वेश्चन है वृक्ष की उपयोगिता, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। वृक्ष की उपयोगिता पर लिखनी है कि वृक्ष हमारे लिए क्यों उपयोगी है, वृक्ष से हमारे क्या क्या काम में आते हैं, तो आप उस अपने विचार लिख सकते हैं। ये आपका पर्सनल रिस्पांस का क्वेश्चन है। आप पर्सनल अपना रिस्पांस दे सकते हैं कि वृक्ष हमारे पर्यावरण को शुद्ध करता है, हमें सांस लेने के लिए प्राणवायु ऑक्सीजन देता है, उससे फल फूल औषधियाँ सब मिलती हैं, ऋतु चक्र को नियमित करता है। पेड़ मानव के साथ साथ पशु पक्षी व जीव जंतुओं के लिए भी बहुत उपयोगी होता है। इस तरीके से आप क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। अब इसके लिए आपको कुल अंक दो मिलते हैं और कुल मिलाकर इसके लिए आपके हो गए सिक्स मार्क्स। अब आपके बचते हैं चार मार्क्स। चार मार्क्स के लिए आपको क्या करना है, आपका क्वेश्चन आता है कृति तीन आ। आंसर शीट में आप इसी तरीके से लिखेंगे कृति तीन आ। कृति तीन आ लिखकर आपको आंसर शुरू करना है। आपको क्वेश्चन लिखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 80 से 100 शब्द में लिखने हैं।
अस्सी से सौ सौ शब्द कहा गया है तो आपके सत्तर भी हो सकते हैं और सौ से दस दस पंद्रह शब्द ऊपर अगर चले जाते हैं तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। दस पंद्रह शब्द आपके ऊपर बढ़ सकते हैं। उसमें से आपको दो क्वेश्चन देखिए दिए जाएँगे। दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे जिसमें आपको चॉइस दी गई है। आप दो क्वेश्चन में से कोई भी एक क्वेश्चन कर सकते हैं, जिसके लिए आपको मिलते हैं कुल चार अंक। फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, आपके पास चॉइस है, दो क्वेश्चन आपके सामने हैं, दो क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन करना है और ये भी स्वाध्याय में से पूछे जाएँगे। अगर इन केस ऐसा कुछ होता है कि जो प्रश्न किसी तरह पूछा जा सकता है, इसमें से क्या हो जाता है कि कभी-कभी स्वाध्याय से हटकर स्वाध्याय का प्रश्न नहीं होगा, लेकिन प्रश्न आपका बेस्ड होगा कनुप्रिया पे ही, थोड़ा कुछ अलग पूछा जा सकता है, लेकिन एक क्वेश्चन तो आपको स्वाध्याय में से ही आएगा ही आएगा, तो आप उसकी पूरी तैयारी कर लें इन दोनों प्रश्नों की। क्वेश्चन है, कवि ने राधा के माध्यम से आधुनिक मानव की व्यथा को शब्दबद्ध किया है, इस कथन को स्पष्ट करना है कि कवि ने राधा के माध्यम से आधुनिक मानव की व्यथा को शब्दबद्ध किया है, इसको स्पष्ट करना है हमें। तो इसे आप तीन परिच्छेद में भी इसका उत्तर लिख सकते हैं कि राधा के मन में जो अंतर्युद्ध चल रहा था कि प्रेम या युद्ध में उसके मन में जो है अंतर्युद्ध चल रहा था, और कवि क्या करता है, राधा के माध्यम से हमें भी ये समझाते हैं कि हमारे जीवन में भी अंतर्युद्ध चलते रहते हैं। देखिए, महाभारत का युद्ध तो एक सीमित समय के लिए था, लेकिन आज के मानव के मन में जो युद्ध चलता है वह असीमित समय के लिए होता रहता है, उसका कोई अंत ही नहीं है, असीमित है। इस तरीके से राधा से रिलेट करते हुए कवि ने आधुनिक मानव की व्यथा को बताया है। राधा का प्रेम और युद्ध का तुलनात्मक विवेचन उन्होंने यहाँ पर किया है और आधुनिक मानव की व्यथा को भी बताया है कि श्री कृष्ण जो है युद्ध करने के लिए चले गए हैं, इस कारण राधा उनसे बिछड़ गई है और आज के मानव की भी यही व्यथा है। आज का मानव जो है उसका जो है युद्ध असीमित समय के लिए चलता रहता है और वो बहुत से लोगों से बिछड़ जाता है। अपने जीवन यापन के लिए वह दूसरी शहर जाने की वजह से अपने माँ बाप से बिछड़ जाता है और इसी तरह जो है जीवन की सार्थकता इंसान के अंदर उठने वाले भावों पर निर्भर है। जीवन भर हम क्या करते हैं, बाहरी दुनिया को जीते चले जाते हैं और अंत में हमें ये एहसास होता है कि जीवन के सही उद्देश्यों से हम भटक गए हैं। कवि राधा के माध्यम से ये स्पष्ट करना चाहता है कि आधुनिक मानव जो है आज इसी कारण दुखी है, क्योंकि वो बाह्य जगत और भौतिकवाद में पूरी तरह खो चुका है और आंतरिक सुख का महत्व और लाभ नहीं समझ पा रहा है। आज संसार में जो है आप देखते होंगे कि प्रेम, सहयोग, ये सब भावनाएं जो है बहुत ही कम होती जा रही हैं। इसका परिणाम क्या होता है, सारी मानव जाति परेशान है। इस तरह कवि ने जो क्या किया है, राधा के माध्यम से आधुनिक मानव की कथा को भी स्पष्ट किया है। इस तरीके से आपको इसका उत्तर लिखना है। अब सेकंड क्वेश्चन है, राधा की दृष्टि से जीवन की सार्थकता क्या है? राधा की दृष्टि से हमें जीवन की सार्थकता को बताना है। तो जीवन में प्रेम से अधिक कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं है। प्रेम क्या है, जीवन का एक आधार है। यहाँ राधा कहती है कि कनु ने युद्ध करने के लिए जो कुछ भी ज्ञान अर्जुन को दिया है वह उसकी समझ में नहीं आता है। उसका मुख्य कारण क्या है कि कनु ने उन्हें प्रेम की ही भाषा सिखाई है और उन्होंने प्रेम को ही अपना जीवन बनाया है। यहाँ राधा प्रेम व तन्मयता के साथ अपना जीवन जी रही है। उसके मन में प्रेम के अतिरिक्त अन्य कोई भाव नहीं है। वे आज भी कृष्ण से मिलने को बहुत ही आतुर है। अर्जुन को युद्ध करने के लिए प्रेरित करते समय कनु ने जो उपदेश दिया था उसमें भी कनु प्रिया को प्रेम दिखाई देता है। उनका प्रेम इतना सच्चा है कि कनु की हर बात में उन्हें प्रेम के अतिरिक्त और कुछ दिखाई ही नहीं देता। उनके अनुसार जीवन की सार्थकता भी प्रेम व तन्मयता के क्षणों में ही है। इस तरीके से आपको अपना उत्तर लिखना है, राधा की दृष्टि से जीवन की सार्थकता। तो इसी के साथ जो हमारा ये विभाग तीन है ये यहीं पर समाप्त हो जाता है। अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट video में। Thanks for watching the video.